स्वागत है स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि the ratio of radii of gyration of a hollow sphere and a solid sphere of the same radii about a tangential axis is. तो देखो यहाँ पे दो पार्ट है, एक है जिसमें कि आपको hollow sphere लेना है, एक है जिसमें आपको solid sphere लेना है। तो hollow sphere को कुछ हम ऐसे बना रहे हैं, ठीक है, ऐसे बना रहे हैं, और solid sphere को हम ऐसे बना दे रहे हैं, ठीक है। इनका जो ratio of a radii of gyration of a hollow sphere and a solid sphere of same radii, तो जितना radii इसका है उतना इसका भी है, इसका भी radii उतना ही है, ठीक है ना। मास अलग हो चलेगा, ठीक है, बट radii यहाँ पे मान लो इसका मास एम है, इसका मास एम डैश है, मास के बारे में कुछ नहीं बोला था, बट दोनों का radii सेम है। एक्सिस जो लेने को कह रहा ना वो tangential axis लेना है, ये वाला, यहाँ पे भी tangential axis लेना है। तो इसके अबाउट अगर हम यहाँ पर निकालना चाहते हैं, के का वैल्यू निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो इसके अबाउट आई निकाल लो कितना होगा, इसके अबाउट आई निकाल लो कितना होगा, उसके बाद फिर आगे बात करेंगे, ओके। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि एक एक्सिस इसके सेंटर ऑफ मास से पास करा देते हैं, एक एक्सिस इसके सेंटर ऑफ मास से, एक एक्सिस इसके सेंटर ऑफ मास से पास हो रहा है, ठीक है। तो इसके अबाउट moment of inertia जो होता है, सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो moment of inertia होता है hollow sphere का, वो होता है two by three M R square hollow sphere का, ठीक है ना। और जो solid sphere होगा उसका moment of inertia जो होगा इस सेंटर ऑफ मास के अबाउट वो होता है two by five M R square, clear है। तो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगा देंगे, ठीक है। आई का फॉर्मूला लिखेंगे, I equals to I C O M plus M D square plus M D square, ठीक है। तो यहाँ पर two by three M R square है और दोनों के बीच का सेपरेशन are है, तो two by three M R square plus M D के जगह पे separation R square, so LCM लेंगे three two five, five M R square by three, मतलब ये जो moment of inertia यहाँ पे देखने को मिलेगा ये हो जाएगा five by three M R square. Same उसी तरह से इसका भी निकाल लेंगे, तो ये है two by five M R square और फिर प्लस एम डी स्क्वायर करेंगे तो M R square separation R ही है यहाँ पे, तो five plus two seven M R square by five हो जाएगा। तो इसके अबाउट moment of inertia आ जाएगा seven by five into M R square, इस तरह से, ठीक है। तो दोनों के अबाउट हमको moment of inertia पता चल गया। अब radius of gyration की बात करते हैं, तो फॉर्मूला होता है I equal to M K square, clear है। तो अगर हम इसको एम के स्क्वायर से इक्वेट करते हैं।
तो five by three M R square, यहाँ से के स्क्वायर कितना आ जा रहा है, five R square by three, या फिर के का वैल्यू कितना आ जा रहा है, root under five by three into R. Same उसी तरह से इसको भी एम के स्क्वायर के साथ इक्वेट करो, इसका मास एम डैश लिए थे, तो एम के स्क्वायर, ठीक है, equal to seven by five M dash R square. यहाँ से अगर के का वैल्यू निकालेंगे तो root under seven by five into R आ जाएगा, तो इसको के डैश मान लो। तो इसी का रेशियो मेरे को चाहिए था, के बाई के डैश का रेशियो चाहिए था। सो के by K dash is equal to root under five by three into R upon root by root under seven by five into R. R cut जाएगा, थ्री ऊपर जाके पाँच से मल्टीप्लाई, सॉरी पाँच ऊपर जाके पाँच से मल्टीप्लाई हो जाएगा पच्चीस, सात नीचे जाके तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा इक्कीस, तो ये आ जाएगा five by root twenty one. तो five by root two twenty one अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर बी इसमें सही हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, तो उम्मीद आप समझ पाए होंगे। Thank you so much for watching.